Welcome friends, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं बहुत खुश हूँ जी कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, काफ़ी लोगों ने किया है और काफ़ी लोग मेरे वीडियोस को लाइक कर रहे हैं और पसंद कर रहे हैं और व्यू दे रहे हैं, उसके लिए thank you. जो लोग इस आ, ये जो लोग मेरे चैनल पे अभी देख रहे हैं, नए आए हैं, उनको मैं ये बोलूँगा जी कि मैं free of cost kundli reading provide कर रहा हूँ और साथ में उन आप लोगों के दो सवाल के जवाब देने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन ये सबके लिए नहीं है, ये सिलेक्टेड कुंडलीज जो मैं सिलेक्ट करूँगा उन कुंडलीज की मैं रीडिंग प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आपके कुंडली अगर आपको सिलेक्ट करवाना है अपना, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके व्हाट्सएप जो मेरा नंबर है उस पर व्हाट्सएप मैसेज ड्रॉप कर दीजिए, अपना date of birth, time of birth, place of birth और अपना नाम प्रोवाइड कर दीजिए। उससे मैं आप लोग और आपके दो सवाल जो होंगे वो प्रोवाइड कर दीजिए। जो जो कुंडलियाँ आएंगी और जो पुरानी कुंडलियाँ हैं उनमें से जो जो मुझे जो सही लगेगा मैं उन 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 कुंडलियों की फ्री ऑफ कॉस्ट दो सवालों के जवाब और kundl reading प्रोवाइड करूँगा। अब बात कर लेते हैं जो कि ये मेरा फिफ्थ वीडियो है, रमेश जी के नाम, रमेश जी इनका नाम है, जिनका मैं अब free kundli reading प्रोवाइड करूंगा। जिन लोगों ने, जिन लोगों का मैं कुंडली रीड नहीं कर पाया, I am really sorry, मैं नहीं कर पाया हूँ, मेरी भी एबिलिटीज़ हैं, मैं वो नहीं कर पाया मैं रीड आप लोगों की। वीडियो के एंड पे देख लीजिए, वीडियो के एंड पे मैं आपको फिर से कैसे पूल में आप अपना वीडियो, अपना कुंडली डाल पाएंगे वो मैं आपको बता दूंगा। अब हम लोग कुंडली रीड करते हैं। ये कुंडली रमेश जी की है। रमेश जी की एज 41 ईयर्स है, 41 प्लस है और इनके दो सवाल हैं जी कि job करें या business करें करियर फ्रंट पे, और पर्सनल प्रॉपर्टी कब बनेगी उनकी खुद की इनकम के थ्रू। याद रखिए यहाँ पे वो कह रहे हैं कि उनकी खुद की इनकम या उनके खुद के नाम की पर्सनल प्रॉपर्टी कब बनने के चांसेस बनते हैं। रमेश जी आपकी महादशा चल रही है शनि की, 2035 तक चलेगी। केतु के अंतर्दशा खत्म हुई है फरवरी 2023 में और वीनस की अंतर्दशा शुरू हुई है शनि के अंडर 2026 तक इसकी चलने की डेट फिक्स किए गया, फिक्स है। अब बात कर लेते हैं जी कि आपकी कुंडली जेमिनी लगन की है और आपका जो जेमिनी लगन है उसका ओनर मरकरी है और वो फोर्थ हाउस में जाके बैठा हुआ है और फोर्थ हाउस का भी ओनर खुद मरकरी है। तो कम्युनिकेशन के थ्रू आप जो काम करेंगे उसमें आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा, चाहे वो business हो या job हो। रमेश जी आपकी कुंडली के साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम है, छोटी सी मैं नहीं बोलूँगा, एक प्रॉब्लम है। आपकी कुंडली काल, काल सर्प दोष से में आते आते रह गई है। आपकी कुंडली के सारे ग्रह एक साइड पे हैं और इस कारण आपकी कुंडली काल सर्प योग में आने आती है, लेकिन आन पूरी नहीं आई है, इसलिए इस पे काल सर्प दोष योग नहीं है, लेकिन वो इसलिए है कि मंगल कुछ डिग्री आगे है राहु के, तो इस वजह से आपकी कुंडली काल सर्प दोष में नहीं आई है। लेकिन आपकी कुंडली काल सर्प, काल सर्प दोष के कारण, मतलब अगर किसी का हो तो उसको प्लैनेट जो होते हैं वो फुल फ्लेज अच्छा बेनिफिट नहीं दे पाते हैं। इसलिए आपको ओवरऑल सभी प्लैनेट्स को पावरफुल करना पड़ेगा। हालांकि आपकी कुंडली में कालसर्प दोष योग नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बोलूँगा जी कि इसका असर थोड़ा आपकी कुंडली में मुझे दिखाई दे रहा है, तो इसलिए आपको मैं एडवाइस दूंगा। और शनि का दशा चल रहा है, इसी वजह से महादशा चल रही है, इसी वजह से इसका असर थोड़ा ज़्यादा दिखाई दे रहा है। रमेश जी एक बात आपको बोलूँगा, आपकी एज 41 प्लस है। कालसर्प दोष योग का असर राहु और केतु की वजह से होता है। मेरे पूरे, मेरा पूरा अनुमान ये रहेगा कि आफ्टर 41 इयर्स जब आप 42 कंप्लीट कर बैठे कर लेंगे तब आपको इस प्रॉब्लम से काफ़ी राहत मिलेगी। तो ज़्यादा टाइम नहीं है, आपको इस प्रॉब्लम से राहत मिल जाएगी। रमेश जी आपने मुझसे कई सारे सवाल पूछे, दो सवाल पूछे थे, लेकिन आपके, आपकी कुंडली देख, बात करते करते आपकी कुंडली की जब बात हो रही थी तो आपको, मुझे आप थोड़े से ज़्यादा परेशान दिखे। तो मेरी कोशिश रही जी कि मैं आपके सवाल, आपके प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करूं, क्योंकि मुझे बाकी लोगों से ज़्यादा आपकी कुंडली को ज़्यादा आपकी प्रॉब्लम्स में थोड़ा सा मुझे ज़्यादा जेन्युइनिटी दिखी, तो इसलिए मैं आपकी कुंडली को रीड कर रहा हूँ। प्रेजेंटली सवाल आपका ये है कि job करूं या business करूं। रमेश जी केतु की अंतर्दशा अभी ख़त्म हुई है, that's why आपके, आपने बोला था आपकी डैड की डेथ हो गई है, पिताजी की डेथ हुई है, शायद उसी वजह से हुई है क्योंकि केतु की अंतर्दशा चल रही थी और केतु ने अपना असर दिखाया और पिताजी की डेथ हुई। अब आपकी अंतर्दशा महादशा, शनि की महादशा में वीनस की चल रही है और शुक्र की महादशा आपके लिए काफ़ी अच्छी रहनी चाहिए रमेश जी, क्योंकि शुक्र पंचमेश और बारहवें घर का मालिक होके चौथे घर में बैठा हुआ है। रमेश जी अगर आपको कोई अपॉर्चुनिटी बाहर job की मिलती है तो उसे ग्रैब कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपकी कम्युनिकेशन बहुत अच्छी है और एट प्रेजेंटली वीनस की अंतर्दशा चल रही है शनि के अंदर और शनि भी चौथे घर में बैठा हुआ है। देखिए शनि का एक असर होता है जी कि शनि जो भी चीज़ देता है वो इंसान को पूरा पक्का करके देता है, जब वो डिजर्विंग बन जाता है उसके बाद देता है। तो शनि की दृष्टि महादशा के कारण, हालांकि मरकरी की लगन में शनि अच्छा फल देगा, लेकिन जो भी देगा स्लो देगा, तो आप थोड़ा सा पेशेंस रख के काम कीजिए, आपको फल ज़रूर मिलेगा। आपका भाग्येश है शनि, दस आठ आठवें घर का मालिक और नौवें घर का मालिक चौथे घर में बैठा है, तो सडन गेन और किस्मत का साथ बिल्कुल मिलेगा। हो सकता है जब आपके फादर की डेथ हुई हो तो आपको कोई फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी आई हो जिससे आपकी कन्वीनियंस या बेनिफिट बढ़ने के चांसेस बने हो। आपने ग्रैब किया क्या, ये सवाल आप पे डिपेंड करता है। अब आपने पूछा था जी कि मैं job करूं या business. रमेश जी आपको job करते करते business कर देना, करना शुरू कर देना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है जी कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छी रहेगी यहाँ पे बैठे हुए मरकरी की वजह से और सैटर्न की दशा की वजह से आप और वीनस की अंतर्दशा की वजह से आप अगर होटल business करें, प्रॉपर्टी से लेके business करें और गुरु की भी दृष्टि है तो गुरु की बात बाद में करते हैं। शनि और वीनस की दशा में अगर आप प्रॉपर्टी का business करें या प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई काम करें या होटल का business करें या कोई सर्विसेज प्रोवाइड करें, मुझे नहीं पता आपकी लाइन शायद मेडिकल भी रही हो, अगर मेडिकल रही हो तो मेडिकल्स में भी अगर आपका कोई कोई कुछ आप अगर बड़े business में हैं तो आप हो सकता है जी कि कोई फार, फार्मेसी शुरू कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं, या आप जो टेस्ट वगैरह करवाने की जो एजेंसीज होती हैं वो करवाने की आप कोशिश कर सकते हैं, जो ब्लड टेस्ट वगैरह जो करवाते हैं, हम उसे क्या बोलते हैं, मैं नाम भूल जा रहा हूँ उस चीज़ को क्या बोलते हैं, तो वो करने की आप कोशिश कर सकते हैं। लेकिन मेरा बेनिफिट सर्विस सेक्टर में अगर आप जाते हैं तो आपके लिए बेनिफिशियरी रहेगा। प्रॉपर्टी में जाते हैं, प्रॉपर्टी डीलिंग, अगर आप business कर रहे हैं तो business आप मतलब साइड बाय साइड अगर फ्यूचर में business करने का, क्योंकि वीनस की दशा में हो सकता है आप फ्यूचर में business करने का सोच रहे हो या अभी भी सोच रहे हो, तो आप सोच रहे हैं तो प्रॉपर्टी से रिलेटेड business करिए, होटल से रिलेटेड, सर्विस रिलेटेड business करिए, कोई ब्यूटी प्रोडक्ट के रिलेटेड business करने की कोशिश करिए। कम्युनिकेशन आपको बहुत हेल्प करेगा इस चीज़ के लिए। लेकिन मेरा एडवाइस ये रहेगा जी कि आपने पहले पूछे कि मैं करूँ क्या, तो करने के लिए मैं आपको एडवाइस दूंगा जी कि आप job करिए। ऑब्वियसली आपने बोला मैं बीपीओ में काम करता हूँ, तो हो सकता है आप बीपीओ में कम्युनिकेशन से ही रिलेटेड काम कर रहे हैं, तो कम्युनिकेशन से आपको बेनिफिट मिलेगा। तो job करते रहिए आप कम्युनिकेशन में। साइमल्टेनियसली अगर प्रॉपर्टी का business करें, शनि की दशा है दस साल के लिए, सेटिस्फेक्शन शायद job से नहीं मिल रही हो, स्लो सेटिस्फेक्शन मिल रही हो, तो इसलिए आपको मैं एडवाइस दूंगा जी कि सब्र रखें, job ना छोड़ें, job साथ में business करने की सोचें। अब साथ में business करने का अगर आप सोच रहे हैं तो मदर के साथ मिलके कर सकते हैं और वाइफ के साथ मिलके कर सकते हैं। बच्चे के नाम पे अगर business करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर बच्चों के नाम पे अगर आप business शुरू कर देते हैं तो आपका लक आपको फेवर करेगा। अगले तीन साल के लिए आपके बच्चों के business, आपके, आपका लक आपको अच्छा फेवर करेगा, मदर के थ्रू भी आपको अच्छा फेवर करेगा। अगर आप job में हैं और job ही कंटिन्यू कर रहे हैं और business नहीं कर रहे हैं तो मैं यही बोलूँगा कम्युनिकेशन से रिलेटेड job करिए। किसी होटल चेन में अगर आप अभी घुस सकते हैं तो होटल चेन में अगर कम्युनिकेशन करेंगे तो आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। या किसी प्रॉपर्टी रिलेटेड या किसी गवर्नमेंट job में करने की कोशिश करिए। अगर आप अभी की एज हो चुकी है लेकिन फिर भी अगर आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो लॉ पढ़ लीजिए। लॉ पढ़ने के बाद भी आपको उस, अगर आप जिस प्रोफाइल में देखिए job करते करते अगर आप लॉ कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा job, अगर आप job ही प्रीफर करें तो। मेरे एडवाइस में आप job के साथ business करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। How hope करता हूँ आपको आपके सवाल का जवाब मिल रहा होगा। अब मैं बात करता हूँ जी कि आपने पूछा मैं अपनी इनकम से पर्सनल प्रॉपर्टी बना पाऊंगा कि नहीं बना पाऊंगा। देखिए 2035 तक शनि की महादशा चल रही है, प्रॉपर्टी तो आप बिल्कुल बना पाएंगे और अपनी मेहनत से बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन जो प्रॉपर्टी बनाएंगे उसमें सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करने के लिए जुपिटर यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है।
अगर जुपिटर यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करे, क्योंकि यहाँ पे आपकी कन्वीनियंस और सब चीज़ में जुपिटर बैठ के फुल सेटिस्फेक्शन नहीं दे रहा, लेकिन शनि की महादशा चल रही है तो सेटिस्फेक्शन शनि प्रोवाइड करेगा, घर प्रोवाइड करेगा, वहाँ पे रहने का सुख प्रोवाइड करेगा। इसका मतलब ये नहीं है जी कि आप घर नहीं बना सकते जुपिटर की वजह से, आप घर ज़रूर बना सकते हैं, लेकिन उसमें रहने का सुख आपको शायद ना मिले, ये मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो घर बनाएँ, अगर रहने का सुख परमानेंटली चाहिए, लॉन्ग टर्म चाहिए या चाहिए ही चाहिए, तो बच्चों के नाम पे या वाइफ के नाम पे बनाए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपकी वाइफ job कर रही है तो उनको, अगर आपकी वाइफ हैं, मतलब आपकी वाइफ अगर आप अलाउ करते हैं तो उनको कोई गवर्नमेंट job अगर आप दिला देते हैं या उन, वो कोशिश करें कोई job करने के लिए, तो आपको अच्छा अच्छा बेनिफिट मिलेगा। अगर वाइफ के नाम जॉइंट प्रॉपर्टी खरीदें तो आपके लिए अच्छा है और अभी समय है प्रॉपर्टी खरीदने का। वीनस आपको घर, कन्वीनियंस, गाड़ी प्रोवाइड करेगा, लेकिन जॉइंट में करिएगा कि लॉन्ग टर्म वो फिर वो टिकेगा। राहु यहाँ पे सेकंड हाउस में बैठा है, ये कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर रहा है। मैं आपको एडवाइस दूंगा जी कि यहाँ पे बैठा हुआ राहु आपके फिक्स एसेट के लिए दिक्कत दे रहा है और आपके परिवार में भी आपको आपके फिक्स माँ बाप की संपत्ति या जो एंसेस्टर प्रॉपर्टीज़ है उसमें ये कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर रहा है। तो 42 साल तक का वेट करिए, 42 के बाद ये राहु थोड़ा ठंडा हो जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं। दूसरा ये है कि आप हो सके तो डॉग फीड करना शुरू करिए और कुत्तों को खाना खिलाना बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर डॉग फीड करते हैं तो राहु ये शांत रहेगा और आपको फिक्स एसेट की बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगा। मंगल चौथे घर में बैठा है, अपनी लैंग्वेज, अपने रिलेशन में थोड़ा सा कामनेस प्रोवाइड करिए, अपने लैंग्वेज में थोड़ा सा शालीनता लाने की कोशिश करिए, थोड़ा सा हार्शनेस कम करिए। हो सकता है आप बहुत सही बोलते हैं, लेकिन अगर आप हार्शनेस में बोलेंगे तो कोई आपको पसंद नहीं करेगा। छोटे भाई बहन की वजह से आप लोग को कॉम्प्लिकेशन दे रहे हैं, हो सकता है जी कि वो प्रॉपर्टी business आपको अपने पर्सनल प्रॉपर्टी लेने के लिए, तो छोटे भाई बहनों के साथ उतना अच्छा रिलेशन ना होने के कारण आपको आपकी पर्सनल, आपके एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टीज़ में आप इंटरेस्ट, आप थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट क्रिएट कर रहा है, लेकिन आप उनकी बातें अपने पर्सनल लाइफ में मत लाइएगा और अपना पर्सनल लाइफ जो चल रहा है उसमें आप मेहनत करके बना लेंगे। अभी 2026 तक का टाइम बहुत अच्छा है, घर भी बना लेंगे और काम भी करेंगे तो आप अच्छा काम कर सकेंगे, job अच्छा करेंगे, कम्युनिकेशन का कोई भी काम हो आप वो करिए, जो भी कैलकुलेटिव काम हो जैसे मैथमेटिकल कैलकुलेशन का काम है वो भी आपके लिए बहुत अच्छा है, शनि उसमें सपोर्ट करेगा। लॉ लैंड आप काम कर सकते हैं, चाहे वो job में करें या आप क्या बोलते हैं business में करें। मेरा एडवाइस रहेगा लॉन्ग टर्म सोचिए, लॉन्ग टर्म सोचेंगे तो job करते करते आप business शुरू करिए और business जो कर रहे हैं उसमें लैंड रिलेटेड काम करिए। अभी के लिए आपके 2035 तक लैंड रिलेटेड काम बहुत अच्छा रहेगा और उसके बाद उस लैंड रिलेटेड काम में जब मरकरी पैंतीस के बाद जब मरकरी की महादशा चलेगी तो कम्युनिकेशन के थ्रू आप बहुत अच्छा कमा लेंगे। तो प्रॉपर्टी डीलिंग हो गई या लॉ हो गया, अगर आप अभी पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं तो आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि वीनस की दशा आ रही है तो आप कुछ ना कुछ तो पढ़ाई करेंगे। तो जो भी पढ़ाई करें वो पढ़ाई आपको फ़ायदा दिलाएगा। अगर अगर आप कोई पढ़ाई नहीं करते हैं तो बच्चों के नाम पे कोई business शुरू कर दीजिए तो भी आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तो ये रीडिंग थी रमेश जी आ, मेरी आपकी कुंडली के रिगार्डिंग। आई होप आपके सवालों का मैंने जवाब दिया है। अपना ख्याल रखिएगा। और मैं एक चीज़ बताता हूँ कि जीवन में जो आदमी होता है, जो मैन होता है, उसकी ज़िंदगी में ना प्रॉब्लम्स जो होती है उसे खुद सॉर्ट आउट करनी पड़ती है, खुद उसके सवालों का जवाब लेना ढूंढना पड़ता है और खुद ही मेहनत करनी पड़ती है। हम लोग जो मेल कैटेगरी में जो आते हैं उनको अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स, उनके लिए कोई ख़ास सपोर्टिव होता नहीं, वो सपोर्ट मिल भी जाए तो लोग वो अपने प्रॉब्लम्स खुद ही सॉल्व करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मैं आपको एडवाइस दूंगा जी कि रिलैक्स रहिए। केतु की दशा आपकी अच्छी नहीं कटी है पिछले साल, मैं मानता हूँ, और हो सकता है जी कि उस वजह से आप लोगों के भाई बहनों के साथ भी खास अच्छे रिलेशनशिप, प्रॉपर्टी से भी कोई लॉस हुआ होगा, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से, लेकिन अब अच्छी दशा आई है। हाँ, ये थोड़े ठंडे प्लैनेट्स हैं तो शनि की थोड़े उपाय कीजिए और राहु का कुत्तों को डॉग फीड करेंगे तो आपका शनि भी अच्छा रहेगा। मैं होप करता हूँ आपके सवालों का मैंने जवाब दे दिया है। बाकी दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा जो ऑलरेडी कुंडली अपना भेज चुके हैं कि I am really sorry, आप अब फिर से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि व्हाट्सएप पे रिपीट लिख के फिफ्थ ऑफ जुलाई लिख के भेज दीजिए। मैं आपकी कुंडली को रीड करने की पूल, जिस पूल में सिलेक्शन होगा उसमें आपकी कुंडली भी डाल के रीड करने की कोशिश करूँगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और सपोर्ट करिए, चैनल ग्रो हो पाएगा। अगर आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा चैनल ग्रो हो पाएगा, आप लोगों को जितना हो सकेगा और अच्छे से मैं हेल्प कर पाऊँगा। तो इसी वीडियो को मैं यहाँ ख़त्म करता हूँ। Thank you so much.